एडी की दलीलों और हलफ नामों को किनारे रख अपनी मर्जी से केजरिवाल को अंतरिम जमानत तो दे दी लेकिन कोर्ट ने केजरिवाल के सारे अधिकार एक तरह से निरस्त कर दिये मतलब कि दली के सीम तिहार में ही रहेंगे और बाहर जो जाएगा वो अरविंद केजरिवाल होगा एक विधायक तक का अधिकार केजरिवाल के पास नहीं होगा केजरिवाल को दी गई अंतरिम जमानत में अपने आदेश में सुप्रिम कोर्ट ने साफ कहा कि अरविंद केजरिवाल सी एम आफिस और दिल्ली सचिवाले नहीं जाएंगे सुप्रीम कोर्ट ने अपने आदेश में कहा कि बिना दिल्ली के उपरा जिपाल के आदेश के किसी भी सरकारी फाइल पर केजरिवाल साइन नहीं करेंगे सुप्रीम कोड ने अर्विंद केजरिवाल को 50,000 रुपए के निजी मुचल के पर अंतरिम जमानद दी है सुप्रीम कोड ने कहा कि जेल के बाहर आकर अर्विंद केजरिवाल डिली अपकार नीती में अपनी भूमी का को लेकर चर्चा या कोई बयानबाजी नहीं करेंगे इसके साथ यारविंद केजरिवाल किसी भी गवाह के साथ बातचीत नहीं करेंगे केज से जुड़े किसी भी आधिकारिक फाइल तक उनकी पहुँच नहीं होगी सुप्रिम कोर्ट में सॉलिसिटर जनरल तुशार महता ने अमरित पाल सिंग का जिक्र किया और कहा हमारे पास उसका भी मामला आया है तब बात काटते हुए जज ने का कि वो मामला अलग है सुप्रिम कोर्ट ने कहा कि हमें कोई समान लाइन नहीं खिचनी चाहिए ये कहकर एक तरह से अदालत में एडी के हलफ नामे को निप्टा दिया जिसमें कहा गया था कि केजुरिवाल को अंतरिम जमानत देने से घलत परमपरा कायम होगी केजुरिवाल को मार्श में गिरफतार किया गया था गिरिफ्तारी पहले या बाद में भी हो सकती थी तब किस दिन इधर उधर से कोई फर्क नहीं पड़ेगा दो जून को केजुरिवाल सरेंडर करेंगे अर्विंद केजुरिवाल को अंतरिम जमानत मिलने के बाद भाजपा ने भी कहा कि चुनाव के लिए केजुरिवाल को जमानत मिली है केजुरिवाल को दो जून को फिर से जेल जाना होगा आज कोर्ट में ये साबित हो गया कि वो करप्शन में लिपत हैं इस तरह की बंदिशें सुप्रीम कोर्ट ने केजरिवाल पर लगाई उससे तो साफ है कि कोर्ट ये मान कर चल रही है कि केजरिवाल ने कुछ तो गोल माल किया होगा इससे पहले एडी ने उनकी जमानत का विरोध किया था इडी ने कहा था कि सामान्य नागरिक के तुलना में एक राजनेता किसी विशेशा धिकार का दावा नहीं कर सकता अपराध करने पर उसे किसी अन्य नागरिक की तरह ही गिरफतार और हिरासत में लिया जा सकता है जैस्टिस संजीव खन्ना और दिपंकर दत्ता की पीट्स ने कहा कि कथेता अपकारी नीती घोटाला से जुड़े मने लॉंडरिंग मामले में गिरफतार केजरिवाल को दो जून को आत्म समर्पन करना होगा और जेल वापस जाना होगा सुप्रीम कोर्ट से अंतरिम जमानत मिलने के बाद अरविंद केजरिवाल के वकील अबिशेक मनु सिंग्वी ने कोर्ट से अनोरोध किया कि दिल्ली के मुख्यमंतरी चार जून को वोटों की गिनिती के एक दिन बाद 5 जून तक अंतरिम जमानत दे दी जाये इस पर सुप्रीम कोर्ट जज ने कहा नहीं नहीं शीर अदालत के जरिवाल के उस सियाचिका पर सुनवाई कर रही है जिसमें मामले में उनकी गिरफतारी को बरकरा रखने बारे दिल्ली हाई कोर्ट के पिछले महीने के फैसले को चुनौती दी गई है झालो है